तो भाई ये है हमारे पास एक खराब CPU. इस CPU से मैंने एक वीडियो पहले भी आपको बनाकर दिखाई थी, जिसके अंदर मैंने आपको पावरफुल पावर सप्लाई बनाकर दिखाया था। तो आज हम यहाँ पर इसी CPU का यूज करके इस सर्दी का जुगाड़ बनाएंगे, जो कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि भाई ऐसा भी हो सकता है। क्योंकि भाई सर्दी यहाँ पर बहुत ज्यादा होने लगी है। आप देख सकते हो कि हमारे यहाँ पर लगभग तीन से चार दिन हो गए, बिल्कुल भी धूप नहीं निकली हुई है और अभी जो है दोपहर का टाइम है। तो भाई अगर आपके यहाँ भी इस टाइप की सर्दी हो रही है तो आप भी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। अगर आपके पास इस टाइप का खराब CPU नहीं है तो ये आपको मार्केट में खराब वाला कैबिनेट मिल जाएगा इजीली 200 से 300 रुपए के अंदर, लेकिन भाई ये आपके हजारों रुपए बचाने वाला है। तो फाइनली गाइस चलते फटाफट स्टूडियो के अंदर, और वीडियो देखने के बाद अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलते फटाफट से स्टूडियो के अंदर चलो।
ये एक ख़राब CPU और इसको मैंने कबाड़ी वाले से तीन सौ रुपये में परचेज़ किया था। और भाई आपको विश्वास नहीं होगा, मैंने चार हज़ार रुपये तो इससे पहले ही बचा लिए हैं। मैंने इससे एक पहले वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने पावर सप्लाई बनाई थी, ये SMPS है इसका, और इसी से मैंने पावर सप्लाई बनाई थी। भाई ये जो पावर सप्लाई है मार्केट में लगभग तीन से चार हज़ार रुपये में मिलती है, लेकिन हमने यहाँ पर इस तीन सौ रुपये में बना ली थी। अब भाई हम क्या करेंगे, इसे एक ठंड का जो है जुगाड़ बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको ओपन कर लिया है और यहाँ पर देख सकते हो इसके अंदर बहुत सारे कंपोनेंट भी लगे हुए हैं। तो इन सभी कंपोनेंट की अभी ज़रूरत नहीं है यहाँ पर, तो इनको वन बाय वन करके निकाल लेते हैं। तो मैं फटाफट से इसको निकालता हूँ यहाँ पर। और आप वीडियो को कहाँ से देख रहे हो, आपके गाँव का नाम क्या है और आपका नाम क्या है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना भाइयों। अगर आप किसी सिटी से देख रहे हो तो अपने सिटी का नाम ज़रूर बताना, ताकि मुझे पता रहे कि मेरी वीडियो कहाँ से देखी जा रही है। ठीक है भाइयों, तो फाइनली गाइस यहाँ पर देख सकते हो मैं फटाफट से जितने भी स्क्रूज है सारे सारे निकाल देता हूँ और जितने भी कंपोनेंट्स लगे हुए हैं सारे के सारे वन बाय वन करके निकाल देता हूँ। इसके अंदर से इसके अंदर बहुत सारे कंपोनेंट लगे हुए हैं जो कि हमारे हज़ार रुपये बचाने वाले हैं आगे लाइफ में। तो यहाँ पर देख सकते हो हमें इसके अंदर से तीन CPU फैन मिल जाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के हैं। एक हीट सिंक मिल जाती है, दूसरी छोटी हीट सिंक, एक मदरबोर्ड मिल जाता है और साथ ही में यहाँ पर डीवीडी राइडर भी मिल जाता है। अभी यहाँ पर देख सकते हो जो कैबिनेट है, इस कैबिनेट को हमें यहाँ पर यूज़ करना होगा। तो सबसे पहले इसका ढक्कन लगा देता हूँ और पीछे की साइड में आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो जाली लगी हुई है, इस सभी जाली को मैं कट करके निकाल देता हूँ। तो फाइनली गाइस यहाँ पर देख सकते हो इस जाली को मैंने कट कर लिया है और आपको ध्यान रखना है जब आप इसको कट करो तो आपके हाथ में कट ना लग जाए। तो यहाँ पर मैं इसको घिसाई भी कर दूंगा सैंड पेपर से, क्योंकि यहाँ पर धार बन चुकी होगी जो कि हमारे हाथ में लग सकती है। फाइनली अब यहाँ पर देखो मैं इसको अंदर से नाप ले लूँगा और यहाँ पर प्लाईवुड जो है उसको मैं मार्किंग लगा कट कर दूंगा। ये आपको अपने अनुसार लेना है क्योंकि हर CPU की साइज़ जो है अलग अलग होती है। तो फाइनली गाइस यहाँ पर मैंने कुछ पीसेस को कट कर लिया है। अब यहाँ पर जैसे हमारा एल होता है ना, उसी टाइप से हमें यहाँ पर दो पीस को मिलाकर यहाँ पर इसको इस टाइप से लगाना है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले जो इसके अंदर फेविकोल का यूज़ करूँगा और उसके बाद यहाँ पर एल्यूमिनियम की एल पत्ती को लगाऊंगा और यहाँ पर स्क्रू कर दूंगा। आप डायरेक्टली इस के अंदर भी स्क्रू कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैं इसका यूज़ कर रहा हूँ ताकि मजबूती ज़्यादा रहे। अब यहाँ पर देख सकते हो मैंने एक और पत्ती ली, इसके ऊपर की साइड में भी मैंने होल किए हैं दो, इसको भी मैं इस टाइप से लगा दूंगा। और यहाँ पर जो हमारा कैबिनेट है CPU का, उसके अंदर नीचे की साइड में हम इसको लगा देंगे। तो सबसे पहले इस कैबिनेट के अंदर भी होल कर देंगे हम यहाँ पर। तो फाइनली गाइस फटाफट से मैं इसके अंदर होल करके इसको लगा देता हूँ।
और यहाँ पर मैंने एक और बनाया इसी टाइप का जो कि ऊपर की साइड में लगेगा, एक नीचे की साइड में लग चुका है और दूसरे वाले को हम ऊपर की साइड में लगा देंगे। अब भाई चाहिए हमें यहाँ पर हीटर की रोड्स। तो यहाँ पर देख सकते हो मार्केट में आपको दो टाइप की हीटर की रोड मिलेगी, एक यहाँ पर देख सकते हो इस टाइप की चीनी की है और एक यहाँ पर जो है कांच की है। यहाँ पर जो है देख सकते हो ब्राउन वाली जो है ये एक हज़ार वाट की है और ये कांच की जो है ये हमारी चार सौ वाट की है। ये जो है हमारी ब्राउन वाली काफ़ी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करती है और ये कांच वाली जो है कम करंट खींचती है। इस कांच वाली के अंदर भी निक्रोम वायर दिया गया है लेकिन काफ़ी पतला सा है और ये भी काफ़ी अच्छा करंट मतलब अच्छा खासा हीट जनरेट कर देता है। तो हम यहाँ पर इसका यूज़ करेंगे और दो इसके अंदर लगाएंगे। तो फाइनली गाइस यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, इसके जो रोड है इसको यहाँ पर खोल देता हूँ, इसका स्क्रू नट बोल्ट। और यहाँ पर देख सकते हो मैंने पत्ती जो ली थी इसके अंदर जो होल किए थे वो इसलिए किए थे कि यहाँ पर इसको इस टाइप से हम लगा सकें, ठीक है। तो फाइनली गाइस यहाँ पर मैं इसको इस टाइप से लगा देता हूँ और अच्छी तरीके से फिट कर देता हूँ और जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ उसी टाइप से आपको यहाँ पर काम करना है। तो फाइनली गाइस यहाँ पर देखो इस टाइप से मैं लगा के ऊपर की साइड में स्क्रू कस दूंगा ताकि ये अच्छे से टाइट हो जाए यहाँ पर। और भाइयों आप चाहो तो अपने जो ब्राउन कलर की है वो भी लगा सकते हो, लेकिन उसमें हल्का सा थोड़ा करंट ज़्यादा रहेगा, वो एक हज़ार वाट की है, तो यहाँ पर लगाओगे तो दो हज़ार वाट की हमारा ये हीटर बनेगा। अभी यहाँ पर देखो मैं दो वायर ले रहा हूँ इसके अंदर लगाने के लिए। ये आपको ध्यान रखना है कि मोटे वाले लेना है। मैं यहाँ पर डेढ़ एम एम के यहाँ पर वायर का यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर क्या पतला वायर जो है वो जल सकता है, इसलिए यहाँ पर हम इसको लगाएंगे। अब यहाँ पर जो हमने एल्यूमिनियम की पत्ती लगाई थी उसके यहाँ पर हम स्क्रू लगाकर इसको टाइट कर देंगे। बहुत सारे के दिमाग में आ रहा होगा कि विशाल भाई इससे करंट फैल सकता है कैबिनेट के अंदर, क्योंकि हम डायरेक्टली एल्यूमिनियम पे लगा रहे हैं इसको। ऐसा नहीं होगा क्योंकि भाई हमने लकड़ी का यहाँ पर यूज़ किया है और जो लकड़ी है वो जो है हमारा मतलब करंट को पास नहीं करता है, मतलब वो करंट को रोक देगा, ठीक है। अभी यहाँ पर देखते हो हमारे जो CPU फैन निकले थे इसके अंदर से, वो हम दो यहाँ पर यूज़ करेंगे और इसके जो प्लस माइनस जो हम एक साथ लगा देंगे यहाँ पर, ठीक है, वायर को एक साथ कनेक्ट कर देंगे जैसे मैंने वीडियो में दिखाया है। अब जिप टाई के द्वारा मैं इन दोनों को इस टाइप से बांध दूंगा आपस में ताकि ये हिले नहीं, एक जगह पर रुक जाए और दोनों मिलकर एक फैन का जैसे काम करें। फाइनली यहाँ पर जिप टाई से मैंने लगा दिया है। अब यहाँ पर मैं एक बारह वोल्ट वन एम्पेयर का चार्जर का यूज़ कर रहा हूँ। इसके अंदर देखो क्या करना है आपको, इसको कट नहीं करना, क्योंकि मान लीजिए अभी ठंड है, गर्मी में वापस इसको आप खोलोगे तो आपका जो चार्जर काम आ जाएगा। तो यहाँ पर डायरेक्टली मैं इसके अंदर वायर लगा रहा हूँ। इसके अंदर मैंने जो है ब्लैक कलर का बाहर की साइड में लगाया और रेड कलर का अंदर की साइड में डाल के इसको चिपका दिया है, ठीक है भाई। तो ये एक हमारा जुगाड़ बन के तैयार हो गया है। अभी यहाँ पर जो फैन है भाई ये ज़्यादा हवा नहीं देता है, लेकिन नॉर्मल हवा देता है, जैसे हमारा हीट जैसे बाहर की साइड में आ सके। ऐसा नहीं कि हमारा फैन जो होता है इतनी भयंकर हवा देगा, ये नॉर्मल हवा देता है। और ये जो हमारे हीटर के अंदर इतनी ही हवा चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं चाहिए हमें, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं एक पतला वाला वायर ले रहा हूँ, आप कोई सा भी नॉर्मल वायर ले लीजिए। और यहाँ पर हीटर के यहाँ पर दोनों जो नुक्के लगे हुए हैं, मतलब जो कील टाइप के लगे हुए हैं, इनके अंदर लगा देने, ताकि यहाँ पर जो हम इसको अंदर पावर सप्लाई दे सकें। तो यहाँ पर मैं इस टाइप का जुगाड़ का यूज़ कर रहा हूँ। आप हो सको तो अगर आपको ज़रूरत है कि इसको बाद में ना निकालूँ मैं, तो इसको खोल कर इसके अंदर सोल्डरिंग करके भी निकाल सकते हो। लेकिन भाई बहुत सारों के पास सोल्डरिंग आयरन नहीं होगा, तो मैं इस टाइप का जुगाड़ करके दिखा रहा हूँ। अब जो देखो यहाँ पर जो हमारे दोनों वायर को हम यहाँ पर लगा देंगे, जैसे हमने जो वायर लगाए थे ना हीट रोड के लिए उस जगह पर, ताकि हमारा जो चार्जर है उसको भी यहाँ पर हमारा पावर सप्लाई मिल सके। अब यहाँ पर हमारा जो फैन है उसको जस्ट हमारे रोड के पीछे की साइड में लगाना होगा, ठीक है, ताकि यहाँ से पीछे की साइड में हवा जाए और रोड के टच होके गर्म हो जाए और बाहर की साइड में आ सके। तो फाइनली गाइस यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसको इस टाइप से बांध दूंगा यहाँ पर जिप टाई के द्वारा। तो यहाँ पर जिप टाई से लगा दिया है और ग्लूगन के द्वारा भी मैं चिपका दूंगा इसको, ताकि यहाँ से हमारी बिल्कुल फिक्स हो जाए। देख सकते हो भाई यहाँ पर हमारा जो है जिप टाई से लगा चुका हूँ और ग्लू से भी लगा दिया है और ये अच्छे से टाइट हो गए हैं यहाँ पर। अभी जितना भी वायरिंग है भाई वो सारा का सारा मैं इसके अंदर फिट कर देता हूँ। तो देख सकते हो मैंने यहाँ पर जो वायरिंग को लगा दिया है, आपको ध्यान रखना है वायर को जो हमारे हीट रोड जो है उससे दूर रखना है। और यहाँ पर मैंने सब कुछ सेट कर दिया इसके अंदर, ठीक है। इस टाइप से जिप टाई से बांध दीजिए आप, या फिर वायर से बांध दीजिए इसको। अब यहाँ पर देखो मैं जो है जाली ले रहा हूँ, यहाँ पर देखो एल्यूमिनियम की जाली है मेरे पास, ये आपको मार्केट में ईजिली मिल जाएगी। यहाँ पर मैंने इसको इसकी साइड से कट कर लिया है चौकोर, और यहाँ पर पीछे की साइड में मैं इसको लगाने वाला हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो कुछ भी नहीं करना है, इसके पीछे की साइड में स्लोट होते हैं जहाँ पर जाके फंस जाएगा। तो इसको इस टाइप से रखकर सेट करना है आपको, ठीक है। सेट करना है आपको इस टाइप से कि ये जो टाइट हो जाए अंदर की साइड में, मतलब ढीली ना रहे, ढीली रहेगी तो बाहर निकल सकती है, आपको स्क्रू लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्टली ये टाइट हो जाएगी अच्छे तरीके से। तो यहाँ पर ये अच्छे से टाइट हो गई है, देख सकते हो बाहर नहीं निकलेगी क्योंकि अंदर की साइड में स्लोट होते हैं जो फंस इसको फंसा लेते हैं यहाँ पर। फाइनली गाइस अब यहाँ पर हमारा साइड का पैनल हम लगा देंगे और ये देख सकते हो हमारा जो घर पे जुगाड़ से हमने यहाँ पर room heater बना लिया है। और भाई ये जो है आपको पूरा चेक करके दिखाने वाला हूँ, यहाँ पर जो इसके अंदर कोई भी करंट नहीं आने वाला है। और यहाँ पर देख सकते हो साइड में जो जाली लगी हुई है, यहाँ से हमारा फैन हवा खींचेंगे, पीछे की साइड में भी यहाँ पर ओपन है, यहाँ से भी हमारा हवा खींचेगा। आप चाहो तो यहाँ पर इसको खोल कर जाली लगा सकते हो, लेकिन इसकी कोई ज़रूरत नहीं है भाई, वो डायरेक्टली चल जाएगा। देखो मैंने इसको चालू कर दिया यहाँ पर, और जो रोड है हमारी वो गर्म हो चुकी है और लाल हो चुकी है यहाँ पर। इसका मतलब ये नहीं कि इसमें आग वाग लगेगी, कुछ भी नहीं होगा भाइयों, क्योंकि पीछे की साइड में जो फैन लगे हुए हैं वो जो है हवा इसको ऊपर फेंकेंगे और जितनी भी गर्मी है उसको बाहर की साइड में फेंक देंगे। और यहाँ पर देख सकते हो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि हमारा जो CPU है ना उसके अंदर जो एलईडी लाइट लगा रखी है हमने और चल रहा है, काफ़ी ज़्यादा प्यारा लगता है। और मतलब घर को भी पूरा गर्म कर देगा, करंट भी कम खींचेगा क्योंकि इसके अंदर हमने ग्लास वाली रोड लगाई है। तो यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी अच्छे से काम करेगा। अभी यहाँ पर देखो इसकी जो हवा है वो इतना ज़्यादा नहीं आती है, क्योंकि भाई यहाँ पर अगर आप ज़्यादा हैवी फैन लगा दोगे तो ये ठंडी हवा देगा, गर्म हवा नहीं देगा, आपको ध्यान रखना है। क्योंकि इसके अंदर जो हवा है वो धीरे धीरे आएगी और यहाँ पर रोड से टच होके गर्म होके बाहर की साइड में आएगी। तो ये आप देख सकते हो इस टाइप से आप इसको यूज़ कर सकते हो। करंट बिल्कुल नहीं आएगा इसके अंदर, क्योंकि रोड से ऊपर हमने जो है लकड़ी का यूज़ किया है, जो लकड़ी के अंदर करंट पास नहीं होता है। आप इसको टच कर सकते हो, कोई भी करंट नहीं आने वाला है। यहाँ पर देख सकते हो चालू करके मैं आपको दिखा रहा हूँ, काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। और ये हमारे कुछ ही देर के अंदर हमारे पूरे रूम को गर्म कर दिया इसने भाइयों, क्योंकि ये जो है काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है और बॉडी भी गर्म नहीं हो रही है यहाँ पर, काफ़ी ठंडी बॉडी है यहाँ पर इस टाइप से।
वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का thank you. और भाई आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर न हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। ये बिल्कुल फ्री है, आपको इसमें कोई पैसे देने की जरूरत नहीं है। सब्सक्राइब बटन जो है फ्री में क्लिक कर सकते हो। और फाइनली गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत, बाय एवरीबॉडी।